हेलो नमस्कार फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल में जिसका नाम है welcome India study और मैं हूं प्रमोद सिंह। मैं आप सभी का स्वागत करता हूं एक नई कहानी में, नई story में, जिसका नाम है अ white conch. अ वाइट माने सफ़ेद, कॉन्च माने शंख। अ white conch एक सफ़ेद शंख। ये कहानी है जो अंग्रेजी में दी हुई, अंग्रेजी से हम हिंदी ट्रांसलेट करके आपको वर्ड बाय वर्ड बताने वाले हैं, तो कहीं मत जाइएगा और वीडियो को पूरा देखिए। खासकर ये उनके लिए बहुत उपयोगी होगी जो english को सही से पढ़ना और उसका मीनिंग निकालना नहीं जानते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं कहानी को। एक सफ़ेद शंख। It was evening on the sea shore. It was evening on the sea shore. Sea shore मानो होता सी माने समुद्र, शोर माने किनारे। समुद्र के किनारों में अब शाम हो गई थी। The sun went down in the sea. और ऐसा लग रहा था कि समुद्र में ये जो सूरज था वो डूब गया है, यानी कि सूरज समुद्र के पीछे डूब गया है। And the clouds in the sky were red and orange. और आसमान के जो बादल हैं वो लाल और नारंगी रंग के हो गए हैं। जैसा कि आपने देखा होगा कि जब सूरज डूबता है, सूरज अस्त होता है, तो जब अस्त होता है उस अस्त होने के समय पर बादल लाल और नारंगी रंग के हो जाते हैं। The fishermen came out of their huts and pushed their boats into the sea. Fishermen माने मछुआरे, came out of their huts अपनी अपनी हट्स में झोपड़ियों से बाहर आए, and pushed their boats into the sea और उन्होंने अपनी अपनी नावें, बोट्स माने नावें, पुश्ड माने डाल दी, इनटू द सी माने समुद्र में। Their women and children stood on the shore and waved goodbye to them. Their women उनकी महिलाएं जो उनकी पत्नियां हैं, एंड चिल्ड्रन और जो बच्चे हैं, स्टूड ऑन द शोर वो सभी किनारे पर खड़े हो जाते हैं, and waved goodbye to them और मछुआरों को या अपने घर के जो सदस्य, जो उनके सदस्य जो मछुआरे मछली पकड़ने जा रहे हैं समुद्र में, उनको गुड बाय कहते हैं। तो ये कहानी है कि जैसे ही शाम का समय होता है तो मछुआरे क्या करते हैं, नदी समुद्र में अपनी नावें डालते हैं और मछलियाँ पकड़ने के लिए चले जाते हैं और उनको विदा करने के लिए उनके बच्चे और उनकी पत्नियाँ आती हैं। आगे देखते हैं कहानी। ये देखिए समुद्र है, ये डूब रहा, अस्त हो रहा है और ये मछुआरे समुद्र में अपनी नावें डाल रहे हैं और ये उनकी महिलाएं और उनके बच्चे उनको गुड बाय बोल रहे हैं। <clears throat> It was already dark.
पहले अंधेरा हो चुका था क्योंकि सूरज डूब चुका था और अंधेरा हो चुका था या अंधेरा था। The fisherman sat and rowed their boats. मछुआरों ने क्या किया, अपनी नाव समुद्र में डाली, रोड देयर बोट्स, और उनको जो है नाव को खेते हुए कहाँ चले गए, समुद्र के अंदर चले गए। The sky was dark above them and the sea was black all around them. अब आसमान जो था वो कैसा हो गया था, अंधकार में हो गया था। डार्क में अंधेरा, अंधेरा हो गया था, अंधकार हो गया था। अबव देम उनके ऊपर, and the sea was black all all around them, मतलब अंधेरा हो चुका था और समुद्र भी काला लग रहा था, समुद्र भी अंधकार में लग रहा था क्योंकि संध्या समय हो गई थी और रात भी हो गई थी, धीरे धीरे रात हो गई थी, तो ये रात्रि का समय हो गया था। They rowed for two hours then stopped. उन्होंने दो घंटे तक नावें चलाई, इसके बाद में वो रुके। They threw their nets into the sea. उन्होंने अपने जाल नदी में फेंके। थ्रू माने फेंके, देयर माने उनके अपने, नेट्स माने जाल, इनटू द सी माने सॉरी समुद्र में फेंके। उन्होंने अपने जाल समुद्र में फेंके। सी माने समुद्र होता है। They caught big fish and small fish. उन्होंने कुछ बड़ी मछलियाँ पकड़ी, कुछ छोटी मछलियाँ पकड़ी, फैट फिश कुछ मोटी मछलियाँ पकड़ी, एंड थिन फिश और कुछ पतली मछलियाँ पकड़ी। Then the fisherman rowed their boats back to the shore. तब मछलियाँ पकड़ करके इन मछुआरों ने अपनी नावें किनारों की तरफ मोड़ ली और चल दिए। They were very tired. वो बहुत थके हुए थे। By this time it was morning. पूरी रात गुजर गई ऐसा करते करते, अब सुबह हो गई थी। पूरी रात मतलब समुद्र में मछलियाँ पकड़ी, अब सुबह हो गई थी। The women and children came out of their huts and stood on the wet sand. उनके बच्चे, उनकी महिलाएँ और उनके बच्चे अपनी अपनी झोपड़ियों से बाहर आए और गीली, वेट माने गीली भीगी हुई, सैंड माने बालू पर, उस रेतीले गीले बालू के किनारे पर खड़े हो गए। जो समुद्र का किनारा था उसमें किनारे पर जो बालू थी वो गीली थी, वहाँ पर खड़े हो जाते हैं। एवरीवन वाज हैप्पी, हर कोई प्रसन्न था। The children jumped up and down. बच्चे खुशी के मारे उछल कूद कर रहे थे। ये कहानी हुई। The fisherman jumped off the boats and pushed them on the sand. मछुआरे भी अपनी नाव से कूद करके बाहर आते हैं and pushed them on the sand, और रेतीले किनारों पर उनको धक्का दे करके लगा देते हैं। Then the women took the fish out of the boats and put them in big basket.
तब उनकी महिलाएँ जो थीं वो नाव से उन मछलियों को निकालती हैं। Put them in a baskets, in big baskets, और बड़ी बड़ी डलियों में, बड़ी बड़ी टोकरियों में, बिग बास्केट मान होता है बड़ी बड़ी टोकरियाँ, उन बड़ी बड़ी टोकरियों में मछलियों को निकालती हैं, रखती हैं। They put the baskets on their heads, वे इन डलियों को ऑन their heads माने अपने सर पर रखती हैं। And walked off the market, walked off to the market, और मार्केट माने बाजार की तरफ चल देती हैं। The men smiled and walked to their huts with the children. तो वो लोग, द मेन क्या करते हैं, स्माइल्ड मुस्कुराते हुए क्या करते हैं, and walked to their huts with the children, मुस्कुराते हुए अपने बच्चों के साथ में अपनी झोपड़ियों में चले जाते हैं। मतलब मछुआरे रात भर मछलियाँ पकड़ते हैं, सुबह के समय महिलाएँ जा कर के उनकी इन मछलियों को मार्केट में बेचती है और तब मछुआरे दिन में आराम करते हैं। Fisherman gave a big white conch to his son. एक मछुआरे ने एक बहुत बड़ा सफ़ेद रंग का एक शंख अपने बच्चे को दिया, <clears throat> अपने पुत्र को दिया। कॉन्च माने होता है शंख। The boy blew on his conch and it said vroom. लड़के ने उस शंख को बजाया। लड़का जो क्या करता है, जब उसका पिता, उसका पापा उसको उस शंख को देता है तो लड़का उस शंख को बजाता है और एंड it said vroom, और इससे बहुत तेज़ की ध्वनि उत्पन्न होती है। व्रूम माने शंख की आवाज़, बहुत तेज़ जो शंख की आवाज़ जो घूमती है, जो गूंजती है शंख की आवाज़, वो शंख की आवाज़ निकलती है। तो ये रही आज की कहानी। आप सबको ये कहानी कैसी लगी? ये देखिए, ये मछुआरे हैं, अपनी नाव को लेकर आ गए हैं, और ये उनकी पत्नियां हैं और ये बच्चे हैं। तो ये छोटी सी कहानी आपको कैसी लगी? हमने हिंदी और अंग्रेजी में आपको बारी बारी से ट्रांसलेट करके बताया है। आशा है कि आपको ये कहानी अच्छी लगी होगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारे आने वाले हर वीडियो को नोटिफिकेशन आपको समय मिलता रहे। ऐसी मज़ेदार कहानियाँ देखने के लिए, सुनने के लिए आप हमारे चैनल पर बने रहिए। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।